तेरा पल्लू सर का जाए रे बस तो।
हेलो दोस्तों, अभी जो आपने प्रीव्यू में वीडियो देखा, अगर आप लोग भी कुछ इस तरह का Video Editing Alight Motion से करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको इस वीडियो को जो है लास्ट से लास्ट तक वॉच करना है, कहीं पर भी आपको स्किप नहीं करना, नहीं तो आप अपना इफेक्ट जो है अच्छे से अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों अभी आपको Alight Motion ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेना है। Alight Motion को ऐसे ही ओपन करेंगे तो आपको सिंपली एक यहाँ पर प्लस का आइकन देखने को मिलेगा बीच में, आपको इस पर क्लिक कर देना और यहाँ से आप जिस साइज़ में वीडियो बनाना चाहते हैं उस साइड में आपको सिलेक्ट कर लेना है साइज़ को। यहाँ से क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। अभी आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना, देख सकते हैं आप लेफ्ट राइट साइड में कॉर्नर में। अभी आपको इस पर क्लिक करके इस पर क्लिक करके आपको मीडिया में जाना है और मीडिया में से अपनी उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिसे आप एडिट करना चाहते हैं। तो मैं अपने यहाँ से वीडियो जो है देख लेता हूँ कहाँ पर है, उसे मैं यहाँ पर सिंपली सिलेक्ट करके आपको एडिट करके दिखाने वाला हूँ। तभी आप देख सकते हैं इसमें इफेक्ट्स वगैरह अप्लाई नहीं है, नॉर्मल वीडियो आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो अभी मैं इसमें जो है इफेक्ट्स वगैरह आपको अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ। अभी आपको वीडियो के लेयर पर क्लिक कर देना और इफेक्ट्स में जाना है और ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है और सबसे नीचे राइट साइड में अदर का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अभी आपको जो है सेकंड नंबर पर एक फिल्टर दिख रहा है चैनल रीमैप आरजीबी, आपको इस पर क्लिक कर देना है और स्टैंडर्ड सेटिंग पर कर देना है। अभी आपको इसमें आर जी बी सेलेक्ट दिख रहा है तो सेकंड और थर्ड लाइन में वाई वाई को सिलेक्ट कर देना है और यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है। अभी आपको यहाँ पर सर्च करना है एस ए टी। तो दोस्तों जैसे ही आप एस ए टी सर्च करेंगे आपको सबसे ऊपर में सैचुरेशन वाइब्रेंस मिल जाएगा, इसे यहाँ पर स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी आपको इस पर क्लिक कर देना है, इसके सैचुरेशन को जो है प्लस ट्वेल्व परसेंट कर देना है और इसको वन पॉइंट थर्टी कर देना है। यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको लेयर पर क्लिक कर देना है, प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है और ये वाला एक शेप सेलेक्ट कर देना है चौकोर। अभी आपको जो है जूम करके फुल स्क्रीन में कवर कर देना है। कलर एंड फिल्म में जाना है, यहाँ से ये वाला कलर सेलेक्ट कर देना है ग्रीन। अभी आपको ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में जाना है, यहाँ से डिफरेंस का ऑप्शन है फोर्थ नंबर पर, आपको इस पर क्लिक कर देना और यहाँ से थर्ड नंबर पर एक ऑप्शन है सबस्ट्रैक्ट, आपको इस पर क्लिक करके सिंपली एक बार यहाँ से बैक आ जाना है। अभी आपको इफेक्ट्स में जाना है, ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है और ऊपर में आपको सर्च करना है कॉपी। तो दोस्तों जैसे ही आप कॉपी सर्च करेंगे आपको ऊपर में कॉपी बैकग्राउंड मिल जाएगा, इसे यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी आपको यहाँ से बैक आकर एक और इफेक्ट ऐड कर लेना है जिसका नाम है जी ए यू. आपको सर्च करना है गसियन ब्लर, तो जी ए you search करना है, आपको गसियन ब्लर ऊपर मिल जाएगा, इसे स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी आपको एक और इफेक्ट ऐड करना है, उसका नाम है एक्सपोजर गामा। तो दोस्तों सिंपली आपको ई एक्स सर्च करना है, एक्सपोजर गामा आपको मिल जाएगा सबसे ऊपर में और इसे स्टैंडर्ड सेटिंग पर रख देना है। अभी आपको सिंपली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क यहाँ पर जो करना है आपको उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। तो इसको जो यहाँ पर एडजस्ट करना है, तो अभी इसको एडजस्ट करने के लिए सिंपली आपको इसके जो है गसियन ब्लर को जो है 310, अभी मैंने 300 कर लिया है, इसको मैं बाद में एडजस्ट करूँगा। इसको जो है यहाँ पर आपको 75 कर देना है। इसके गामा को जो है आपको यहाँ पर 880 कर देना है और इसके ऑफसेट को जो है यहाँ पर माइनस फोर कर देना है। अभी आपको गसियन ब्लर को एडजस्ट करके देखना है कहाँ पर जो है कंफर्टेबल हो रहा है। तो अभी मैं यहाँ पर इसको जो है 400 कर देता हूँ। अभी आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है, यहाँ से ये वाला शेप जो है रिटर्न से सेलेक्ट कर देना है, इसको जूम करके फुल स्क्रीन में कवर कर देना है। कलर एंड फिल में जाना है, अभी वाइट कलर को सिलेक्ट कर देना है और यहाँ से एक बार बैक आ जाना है। अभी आपको ब्लेंडिंग एंड एपेसिटी में जाना है, यहाँ पर एक थर्ड नंबर पर ऑप्शन मिलेगा कंट्रास्ट, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से फर्स्ट में एक ओवरले, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अभी जो है वीडियो आपकी कुछ इस तरह से रेडी हो चुकी है। तो अभी जो इफेक्ट सिर्फ यहाँ तक मैंने यहाँ लगाया है, तो अभी इसको जो पूरे वीडियो में अप्लाई करने के लिए इन्हें जो है टिक मार्क कर देना है लेयर को। और तो अभी दोस्तों जो है फ़िल्टर पूरी वीडियो में अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह का फ़िल्टर जो है बनकर हमारा रेडी हो चुका है। अभी इसको जो है डाउनलोड करने के लिए ऊपर एरो के आइकन पर क्लिक कर देना है और सिंपली एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है। वीडियो जो सिंपली आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी।